हेलो, गुड मॉर्निंग एब्रिबन, दिस इस अनिता चौधरी, आज हम लोग पढ़ेंगे 4th of मही के करेंट अफिर्स, सो लेट्स स्टार्ट, हमारा पहला क्योशन है, हाल ही में वोल ट्यूना डे मनाया गया, यह कब मनाया गया था, 2nd में 2020, 1st मही 2020, 30 अप्रिल 2020, एंद आंसर इस ऑप्षिन ए, 2nd में 2020, इसके साथ हम यह देखेंगे, कि बाकी के जो ऑप्षिन से इस दिन क्या मनाया जाता है, तो एक मही को मनाया जाता है, राश्ट्रिय मजदूर दिवस, यानि कि नैशनल लेबर डे, 30 अप्रेल को मनाया जाता है, हम सबने पढ़ा था, आयुश्मान भारत दिवस, जिसका जवाब आप सब लोगों ने कमेंट सेक्शन में दिया था, अपने देखते हैं, ट्यूना क्या है, ट्यूना एक मचली है, ट्यूना क्या है, मचली की एक वेराइटी है, हर वर्ष संयूक्त राश्ट्रे द्वारा ट्यूना मचली की प्रजाती के सरक्षन के महत्व पर बल देने के लिए विश्व ट्यूना दिवस मनाया जाता है, कि आगे हम देखते हैं अब हम देखते हैं संयुकत राष्ट्र के बारे में कुछ संयुकत राष्ट्र की जो स्थापना है वह हुई थी 24 अक्टूबर 1945 को इसका जो मुख्यालय यानि इसका हेड क्वाटर जो है वो की न्यूयोक में है और इसकी अभी प्रेजेंट में महा सचीव है एंटोनियो गुटेरस आप सब को यह सब याद होना चाहिए यून है इसकों के बारे में यह सब बहुत इंपोर्टेंट है नेक्स्ट क्योशन विश्व के सबसे बड़े समुद्र अभ्यास रिम ओफ तर पै आंसर इस ऑप्षिन टू अमेरिका नेक्स्ट किस संस्थान ने कोविड नाइंटीन के मद्दे नजर किसान सभा नामक एक एप लोंच किया है केंद्री सडक अनुसंदान संस्थान रक्षा अनुसंदान और विकास संगठन हिंदूस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेब या फ आंसर इस ऑप्षिन ए केंद्रिय सडक अनुसंदान संस्थान नेक्स्ट क्योशन हाल ही में किस राज्य के केसर को भोगोलिक संके तक यानि जी आई टैग मिलाएं आंत्रप्रदेश करनाटक जमू कश्मीर या फिर राजस्तान और ये तो आप सबको पता ही होगा कि हमारे इंडिया में सबसे जादा केसर सबसे जादे क्या सिर्फ केसर होती ही जमू कश्मीर में तो इसका आंसर है जमू कश्मीर अब इसके साथ हम ये जमू कश्मीर के बारे में कुछ और चीज़े देख लेते हैं 31 अक्टूबर 2019 को जम्मू कश्मीर और लद्दाग को केंद्र शाषित प्रदेश यानी यूनियन टेरिटरी की लिस्ट में शामिल क्या गया इससे पहले जम्मू कश्मीर एक स्टेट था जम्मू कश्मीर के वर्तमान के जो राज्येपाल है वो है गिरीश चंद्र मूर्मू जबकि जो लद्दाग के राज्येपाल है वो है राधा क्रिशना माथूर तो आपको दोनों के राज्येपाल याद रखने होंगे जम्मू कश्मीर के हैं गिरीश चंद्र मूर्मू और ल बैंक का लाइसेंस रद किया है याने इन्होंने इस बैंक का लाइसेंस कैंसिल कर दिया है यह ओप्शन सार सी के पी कॉपरेटिव बैंक स्टेट बैंक ऑफ इंडिया पंजाब नैशनल बैंक यह नन अफ दीज अब हम देखते हैं आर्बियाई के बारे में आर्बियाई के जो अभी के गवर्नर है अपने वो है शक्तिकान दास यह क्योशन पूछा जाता है कि शक्तिकान दास जो की आर्बियाई के गवर्नर है यह कौन से नंबर के गवर्नर है तो हमें यह याद रखना होगा कि यह 25th न गवर्नर थे इससे पहले थे उर्जित पटेल तो इन्होंने उर्जित पटेल की जगे लिए आर्बियाई की स्थापना अप्रेल 1935 में हुई थी जबकि इसका नैशनलाइजेशन जो था वो एक जन्वरी 1949 में हुआ था और आर्बियाई के फर्स्ट गवर्नर कौन थे तो आर अधारित कार्यक्रम यश किसने लॉंच किया यानि जो यश कार्यक्रम है वो किसका है DRDO NCSTC ISRO या फिर नन अफ़ दीज तो दा आंसर इस NCSTC अब NCSTC की फुल फॉर्म देख लेते हैं इससे पहले हम देखेंगे DRDO की फुल फॉर्म होती है इसरो की फुल फॉर्म होती है Indian Scientific Research Organization अब हम NCSTC की फुल फॉर्म देखते है इसकी फुल फॉर्म है National Council for Science and Technology Communication और एक्जाम में पूछा जाएगी सबसे important question यही होगा कि यश की फुल फॉर्म क्या है तो यश की फुल फॉर्म है Year of Awareness on Science and Health Next question अब न्यूजिलेंड की कापिटल क्या है न्यूजिलेंड की कापिटल है वैलिंग्टन और इसकी वर्तमान में प्रधान मत्री है जैसिंडा अर्डन Next question हाल ही में डैनिस गोल्डन बर्ग का निधन हुआ यह कौन थे क्या यह सामाजिक कारे करता थे राजनितिग्ये वैग्यानिक यह गणितग्ये इन्होंने क्या किया था इन्होंने रंग भैद यानि डिस्क्रिमिनाइजेशन को मिटाने के लिए नेल्सन मंडेला के साथ कारे किया तथा 20 साल की इनको जेल भी हुई थी किस देश ने हिजबुल्ला को आतंगवादी संगठन नाम दिया है यहां और पाकिस्तान अफगानिस्तान जर्मनी या फिर इराण इनदा आंसर is option C, Germany Germany ने क्या किया है Germany सरकार ने इस आतंकवाती संगठन की सभी गतिवीदियों को प्रतिवनतीत कर दिया है Germany की capital है Berlin Germany की currency है Euro और यहां की chancellor है Angela Merkel और जो मैंने कल सवाल पूचा था यानि 30 अपरईल को क्या मनाया जाता है उसका आंसर था 30 अपरेल को आयशमान भारत दिवस मनाया गया आज का सवाल है आपका हाल ही में कौन सा देश ICC Test Ranking में First रहा आस्ट्रीलिया, इंगलेंड, भारत या न्यूजिलेंड आस्ट्रीलिया, इंगलेंड, भारत या न्यूजिलेंड आप सबको इसका जवाब कमेंट बॉक्स में देना होगा और मैं इसका जवाब चेक करूँगे ही किस-किस ने सही जवाब दिया है Thank you everyone If you like this video, then please do share, subscribe and like Thank you